हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में और हाजिर है आपका भाई एक नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आप सबके लिए बहुत खास होने वाला है, क्योंकि मैं आज आपको एक माइक के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि मैं grenaro का S13 pro mic लिया हूँ, जो अभी आप वॉइस जो सुन रहे हो ये यही माइक का है अभी। और मैं अभी इसका नॉइज़ कैंसलेशन अभी एक भी इसमें नहीं किया है, जो, जो है अभी नॉर्मल आप वॉइस सुन रहे हो। मैं आपको सारा इसमें पूरा दिखाने वाला हूँ, पूरा डिटेल में मैं आपको बताऊंगा कि आपको ये माइक लेना चाहिए या नहीं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये माइक आपको अमेजोन पे मिलेगा, आपको फ्लिपकार्ट पे या कहीं भी नहीं मिलेगा, सिर्फ ये माइक अमेजोन पे ही मिलेगा। और ये माइक आपको कितने रुपये तक आ जाएगा इसका मैं आपको लास्ट में बताने वाला हूं। तो सबसे पहले इस माइक का खासियत मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले आपको ऐसा आप लोग देख सकते हैं कि एक आपको बॉक्स मिल जाएगा। सबसे पहले आप देख लीजिए कि आपको एक ऐसा बॉक्स मिल जाएगा, जो कि आप देखते होंगे कि ब्लूटूथ जैसा एयरडॉप्स आप यूज करते हो तो उसमें आपको एक ऐसा बॉक्स देखने को मिलता है, जो आपका वहाँ से डाउन हो जाता है, लो हो जाता है बैटरी, तो आप इसमें चार्ज कर सकते हो। सेम वही आपको इसमें देखने को मिलेगा। इसमें सबसे खास यही बात है कि आपको ये बार-बार चार्ज करने की ज़रूरत नहीं है, एक बार बस इसको आप चार्ज कर लो और आप कई दिनों तक आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने बहुत से यहाँ पे रिव्यू देखा है कि इसको आप एक बार चार्ज करोगे तो आपका लगभग एक महीना 15-20 दिन ऑटोमेटिक ये चलेगा। लेकिन अभी मैं नया हूँ, अभी इसको ज़्यादा यूज नहीं किया हूँ, लेकिन मैं इसको यूज करूँगा तो मैं आपको आगे बताऊँगा कि कितना दिन इसका चलता है। तो सबसे पहला आपको खासियत इस माइक में ये मिल जाएगा और इसमें आपको मिलेगा एक रिसीवर जो कि मेरे फ़ोन में लगा हुआ है और दो ट्रांसमीटर जो एक मेरे यहाँ पे गर्दन में लगा हुआ है और एक यहाँ पे है। तो आपको सबसे खास यहाँ पे ये मिल जाएगा कि आपको दो माइक इसमें मिलेगा, यानी कि आप लंबा समय तक वीडियो शूट करते हो तो एक माइक से आप शूट करते हो जैसे कि, और आपका एक माइक जो है कि लो हो गया बैटरी इसका, तो आप दूसरा माइक लगा करके आप अपना वीडियो कंटिन्यू बना सकते हो जब तक वो चार्ज होगा। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण आपका ये बात हो जाएगा कि इसको आपको बार-बार चार्ज करने की ज़रूरत नहीं है, एक बार बस चार्ज करो और कई दिनों तक आप इसको यूज कर सकते हो। और इसमें आपको यहाँ पे वारंटी कार्ड देखने को मिल जाएगा, जो कि आपका मान लीजिए कि कुछ भी माइक में गड़बड़ होता है तो आप इसको वारंटी क्लेम कर सकते हो। इसका 1 ईयर का आपको वारंटी मिल जाएगा। जैसे आपको देख सकते हैं कि आपको ऐसा कार्ड आपको देखने को मिलेगा, तो आपको इसको रखना है। और ये आईफोन जो यूज़र है, जो आईफोन में अपना माइक यूज करना चाहते हैं, उनके लिए ये आपको मिल जाएगा एक रिसीवर। तो आपके लिए एक महत्वपूर्ण ये हो गया। और आपको यहाँ पे केबल मिल जाएगा जो कि चार्ज करने के लिए माइक का यहाँ पे ये दिया जाएगा आपको। और आप मेरा वॉइस अभी सुन सकते हो कि अभी यही माइक का भी वॉइस है, जो कि इसका नॉइज़ कैंसलेशन अभी मैं ऑन नहीं किया हूँ और मैं इसको ऑन करके आपको दिखाता हूँ कि इसका नॉइज़ कैंसलेशन कैसा है। तो अभी आप शोर शराबा आप देख सकते हो कितना हो रहा है। और चलिए मैं आपको नॉइज़ कैंसलेशन इसका एक पहले ऑन करके दिखाता हूँ।
जैसे इसका आप एक बार यहाँ पे बटन दबाओगे तो आपको यहाँ पे एक बार लाइट ब्लिंक करेगा, मतलब कि आपका नॉइज़ कैंसलेशन चालू हो गया है। जैसे अभी आप मेरा वॉइस अभी सुन सकते हो कि नॉइज़ कैंसलेशन अभी मैंने एक चालू किया है और अभी आप मेरा वॉइस देख सकते हो कि कैसा आ रहा है। और अभी आप यहाँ पे नॉइज़ कैंसलेशन आप चेक कर सकते हो। मैं यहाँ पे थोड़ा देर शांत हो जाता हूँ, फिर आप बैकग्राउंड का वॉइस आप सुन सकते हो। तो आपने अभी सुन लिया, वैसे अभी यहाँ पे ज़्यादा शोर शराबा नहीं हो रहा है, इसके लिए आपको ज़्यादा नहीं मालूम पड़ेगा। और चलिए मैं अभी दूसरा नॉइज़ कैंसलेशन इसका ऑन करता हूँ। तो अभी आप मेरा जो वॉइस सुन रहे हो ये दूसरा नॉइज़ कैंसलेशन का है, जो अभी आप पूरा बैकग्राउंड देखोगे कि एकदम कोई भी आपको साउंड कहीं से भी आपको डिस्टर्बेंस नहीं मिलेगा, कोई भी आपको बैकग्राउंड में डिस्टर्ब नहीं करेगा। जैसे कि आप बैकग्राउंड आप देख सकते हो, मैं थोड़ा देर यहाँ पे शांत हो जाता हूँ। तो जैसे आपने देख लिया कि बैकग्राउंड में कैसे यहाँ पे आपको वॉइस सुनने को मिल रहा है और मेरा दूसरा यहाँ पे नॉइज़ कैंसलेशन है, जो अभी आप मेरा अभी वॉइस सुन रहे हो कि कैसा आ रहा है। तो ये माइक का सबसे महत्वपूर्ण खासियत यही है कि आपको बार-बार चार्ज करने की ज़रूरत नहीं है और आपका नॉइज़ कैंसलेशन काफ़ी बेहतरीन इसमें दिया गया है। तीसरा तक नहीं है इसमें, बस दो तक दिया गया है। grenaro जे थर्टीन माइक जो था और जे ट्वेल्व वो सबका अलग-अलग था, लेकिन इसमें क्या है दो ही दिया गया है और बहुत बेस्ट दिया गया है। तो आपको ये माइक लेना चाहिए या नहीं, आप खुद वॉइस इसका चेक करो और ख़ुद आप सोचो कि आपको लेना चाहिए या नहीं। और रही बात इस माइक के कितने में मिलता है, इसका बजट क्या है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये आपको अढ़ाई हज़ार तक मिल जाएगा। और आप इसका ऑफ़र चेक करते रहना तो आपको ये कम से कम आपको इक्कीस सौ तक, आपको मतलब इक्कीस बाईस सौ तक आपको आ ही जाना चाहिए ऑफ़र में। तो आपको ये बहुत आसानी से मिल जाएगा अमेजोन पे। तो जाओ आप फटाफट अपना माइक ऑर्डर कर लो, क्योंकि अगर आप नया नया अपने यूट्यूब चैनल बनाए हो, नया नया आप यूट्यूबर हो, तो आपको महंगा माइक खरीदने की ज़रूरत नहीं है। पहले आप कम से ही शुरू करो, फिर इसके बाद जैसे आपका यूट्यूब से अर्निंग आने लगेगा तो फिर आप ज़्यादा माइक जो मतलब आप ज़्यादा महंगा माइक आप ऑर्डर कर सकते हो। जब तक के लिए आप ये माइक यूज करो, ये काफ़ी बेहतरीन है नए नए यूट्यूबर के लिए, जो नया नया कोई यूट्यूब की दुनिया में कदम रखा हुआ है उन लोग के लिए काफ़ी बेस्ट माइक है। तो आप ये माइक खुद चेक करो, मेरा वॉइस और सब कुछ, इसके बाद आप देखो कि आपको लेना चाहिए या नहीं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। मैं इस माइक का आपको बताया हूँ कि मैंने एक नया माइक लिया है, इसके बारे में आपको मैं थोड़ा इन्फॉर्मेशन इसका दिया हूँ। तो आप खुद बताओ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है, आप कमेंट में बता सकते हो। माइक का वॉइस सब कुछ आप खुद जान करके आप मुझे कमेंट करो कि कैसा है नहीं है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो को कर देना लाइक और साथ में चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर देना, ताकि मैं कोई भी नेक्स्ट वीडियो डालूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए। तो जब तक के लिए रखिए अपना ख्याल, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय, जय हिंद।